नमस्कार प्यारे साथियों, मैं Vijay Kasana digital free shiksha के YouTube Channel पर आपका स्वागत करता हूं। बड़ी खुशखबरी आ गई है साथियों, सुबह सुबह ही अट्ठाईस हज़ार आठ सौ तिरपन पदों पर ग्रुप सी भर्तियों का विज्ञापन जारी होगा। लेकिन ये जारी हो गया ही समझो, क्योंकि इसमें जो डिटेल दी गई है दैनिक सवेरा न्यूज़पेपर है तो इसमें ऑथेंटिक जानकारी ही दी जाती है, वो आप देख भी सकते हैं, पहले भी देखा होगा। साथियों लगभग पूरी डिटेल दी गई है कि किस ग्रुप में कौन सी पोस्ट है और उसके लिए कितने पद आने वाले हैं, यानी कि कितने पदों पर भर्ती होने वाली है। तो साथियों आपकी पोस्ट है, यानी कि आपका जो पद है जिस भर्ती के लिए आप तैयारी कर रहे हैं वो कौन से ग्रुप में है और उस ग्रुप के लिए क्या योग्यता रहने वाली है और इस योग्यता के लिए कितने पदों पर भर्ती होगी, यानी कि डिपार्टमेंट की तरफ से कौन सी डिटेल आई है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में बताई जाएगी। वीडियो थोड़ा लंबा ज़रूर होगा, उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब तो आप कर सकते हैं, क्योंकि सुबह सुबह इतनी मेहनत करके सबसे पहले आपको ये जानकारी प्रोवाइड करवाई जाती है। ग्रुप ए की बात करें तो सिविल इंजीनियरिंग पद है, पाँच सौ चौवन पद हैं और एग्ज़ाम का लेवल होगा डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग। सहायक प्रबंधक के भी पद हैं, कौन से ग्रुप फर्स्ट में ही साथियों। जूनियर इंजीनियरिंग सिविल के 548 पद हैं और सेक्शन ऑफिसर के दो पद हैं। इसके बाद बात करते हैं ग्रुप बी की। इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के कुल 443 पद हैं। एग्जाम का लेवल डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग। सहायक प्रोजेक्ट अफसर के 10 पद हैं। ग्रिड सब स्टेशन ऑपरेटर के छियालीस पद हैं। जेई इलेक्ट्रिकल के तीन सौ पिचासी और नेटवर्क सहायक का एक, प्लांट ऑपरेटर का प्लांट ऑपरेटर का एक पद है इसमें। अब बात करते हैं ग्रुप तीन की साथियों। अगर किसी साथी को वीडियो लंबा लग रहा है तो वो साथियों इसकी स्पीड बढ़ा ले। मैकेनिकल इंजीनियरिंग के कुल बहत्तर पद हैं। एग्जाम का level diploma in mechanical engineering, equipment repair का एक, फोरमैन के दो, जेई के सैंतीस, मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर के चौबीस पद हैं, तकनीकी सहायक के पाँच, प्लाट प्लांट ऑपरेटर का एक, राइस मिल मैनेजर के दो पद हैं। ये ग्रुप तीन की बात है साथियों। कंप्यूटर टेक्नीशियन के कुल बारह पद हैं। एग्जाम का लेवल तीन वर्षीय डिप्लोमा आपको चाहिए कंप्यूटर इंजीनियरिंग में। कंप्यूटर टेक्नीशियन के भी दस पद हैं और कंप्यूटर प्रोग्रामर के दो पद हैं।
ग्रुप पाँच, आर्किटेक्चरल सहायक ड्राफ्टमैन सिविल के सत्रह पद हैं। एग्ज़ाम का लेवल रहेगा तीन वर्षीय डिप्लोमा चाहिए और इसमें आर्किटेक्चरल के असिस्टेंट के सात पद हैं, जूनियर ड्राफ्टमैन के आठ पद हैं, सीनियर ड्राफ्टमैन के दो पद हैं। अकाउंट पोस्ट ग्रेजुएट का ग्रुप छः है साथियों के पिचानवे पद हैं। एग्ज़ाम का लेवल एम कॉम रहेगा। अकाउंटेंट के दो पद, अकाउंट असिस्टेंट के छः, डिविजनल रेवेन्यू अकाउंटेंट के सत्तासी पद हैं। ग्रुप सात में है सीड सर्टिफिकेशन ऑफिसर। ये साथियों इसके ग्रुप का नाम दिया गया है और उसके बाद नीचे ये पदों की डिटेल दी गई है कि जो टोटल तैंतीस पद हैं उनमें से कौन कौन से हैं। तो इसमें तो ये सीड सर्टिफिकेशन अफसर के ही तैंतीस पद हैं। एनालिस्ट केमिस्ट के कुल छब्बीस पद हैं। एग्जाम का लेवल रहेगा M A M S C chemistry और बायोकेमिस्ट्री। ये साथियों सही से हिंदी में लिखा हुआ नहीं है। और इसमें पद जो हैं वो हैं एनालिस्ट के तीन, केमिस्ट के सोलह, जूनियर साइंटिफिक अफसर के दो, senior scientific senior analytical assistant के दो, सीनियर साइंटिफिक असिस्टेंट के तीन पद हैं। नौवा ग्रुप है साथियों लॉ ग्रेजुएट लॉ ग्रेजुएट का। इसमें टोटल इकतालीस पद हैं। एग्जाम का लेवल रहेगा ग्रेजुएट जमा एलएलबी। असिस्टेंट लॉ अफसर के पाँच पद हैं, एस्टेट मैनेजर के आठ, एग्जीक्यूटिव अफसर के दो, लीगल असिस्टेंट के छब्बीस पद हैं। इसके अलावा साथियों ग्रुप दस स्टैटिकल पोस्ट ग्रेजुएट के बावन पद हैं। एग्जाम का लेवल एमए इकोनॉमिक्स रहेगा। और ये पदों की डिटेल साथियों आप थोड़ी देख भी लेना, मैं हाईलाइट हाईलाइट आपको बता देता हूँ। ग्रुप ग्यारह में कुल छब्बीस पद हैं। एग्जाम का लेवल रहेगा बीएससी होम साइंस जमा डिप्लोमा डाइटिक्स। ग्रुप बारह है साथियों महत्वपूर्ण, लेकिन ये साथियों और ग्रुप भी होगा शायद इसका, क्योंकि ये तो ऑफिसर का स्टेशन फायर अफसर के पद हैं, कुल आठ पद हैं। एग्जाम का लेवल रहेगा बीएससी पीसीबी और इसमें डिप्लोमा होना चाहिए फायर का आपके पास। इसके अलावा ग्रुप तेरह है जिसमें सहायक सूचना जनसंपर्क अधिकारी के कुल तेरह पद हैं। एग्जाम का लेवल रहेगा ग्रेजुएट जमा डिप्लोमा इन जर्नलिज्म और मास कम्युनिकेशन। सहायक सूचना एवं जनसंपर्क अधिकारी के तेरह पद हैं। ग्रुप चौदह है इंस्पेक्टर लीगल मेट्रोलॉजी, टोटल सोलह पद। एग्जाम का लेवल रहेगा बीएससी जमा Indian Institute of Legal Metrology से ट्रेनिंग कोर्स।
ग्रुप पंद्रह है साथियों फार्मासिस्ट का, जिसके 170 पद हैं और इसमें साइंस के साथ यानी दसवीं हो और आपके पास फार्मेसी का डिप्लोमा होना चाहिए। स्टाफ नर्स के सात सौ छप्पन पदों पर भर्ती होगी साथियों, जिसमें बीएससी नर्सिंग और जीएनएम का डिप्लोमा आपके पास होगा तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। स्पोर्ट्स कोच के 225 पद हैं। एग्ज़ाम का लेवल है ग्रेजुएट जमा स्पोर्ट्स नॉलेज। इसमें साथियों अलग अलग ये देख लेना किस कोच के कौन से पद हैं। अब बात आती है ग्रुप 18 की। ग्रुप 18 में कुल एक सौ छियासठ पद हैं। एग्जाम का लेवल रहेगा ग्रेजुएट जमा diploma in library science. Group 19 में साथियों स्टेनोग्राफर ग्रेजुएट लेवल का होगा, जिसमें कुल 309 पद हैं। एग्जाम का लेवल रहेगा ग्रेजुएट एंड स्टेनोग्राफी। अब इसमें जूनियर और सीनियर स्केल स्टेनोग्राफर के अलग अलग पद हैं। ग्रुप बीस है, जिसमें टोटल 123 पद हैं। एग्जाम का लेवल रहेगा दसवीं जमा बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन ट्रेड में आईटीआई सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। इसके अलावा ग्रुप 21 की बात करें तो साथियों इसमें अकाउंट ग्रेजुएट लेवल के नौ सौ चौंतीस पद हैं। एग्जाम का लेवल रहेगा बीकॉम, यानी कि बीकॉम वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ये इसमें पदों की डिटेल है, टोटल नौ सौ चौंतीस पद हैं। बात करें ग्रुप 24 की, तो ग्रुप 24 में साथियों कुल एक सौ अट्ठासी पद हैं। एग्जाम का लेवल रहेगा बीएलसी एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर इंस्पेक्टर के छः हैं, सहायक प्रबंधक के आठ हैं और इसमें जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट की पिचहत्तर पद हैं, फॉरेस्ट रेंजर के अठहत्तर पद हैं साथियों, और टेक्निकल असिस्टेंट के दस पद, सहायक प्रबंधक के चार पद हैं। ग्रुप 25 की बात करें तो साथियों ग्रुप 25 में कुल उनहत्तर पद हैं। एग्जाम का लेवल रहेगा बीएससी और ये अलग-अलग पोस्ट आप देख सकते हैं। ड्राफ्टमैन सिविल की बात करें तो ड्राफ्टमैन सिविल के तीन सौ इक्यासी पद हैं। एग्जाम का लेवल रहेगा ड्राफ्टमैन सिविल में आईटीआई डिप्लोमा होना आपके पास ज़रूरी है। ग्रुप 27 है स्टेटिकल पद ग्रेजुएट के कुल 136 पद हैं। एग्जाम का लेवल रहेगा इकोनॉमिक्स के साथ बीए। ग्रुप 28 की बात करें तो स्टेनोग्राफर प्लस टू लेवल का है साथियों, इसमें एक हज़ार इक्यानवे पद हैं। एग्जाम का लेवल रहेगा प्लस टू और स्टेनोग्राफी। इसके बाद ग्रुप उनतीस की बात करें तो ग्रुप उनतीस में कुल 1125 पद हैं। एग्जाम का लेवल रहेगा diesel mechanic, mechanic, press mechanic में आईटीआई डिप्लोमा होना ज़रूरी है। यानी कि अलग-अलग टेक्निकल पद हैं साथियों।
इसके बाद साथियों फायर कम ऑपरेटर ड्राइवर, जिसके बारे में हमने आपको बहुत पहले बता दिया था कि क्या तो इसमें आपके पास योग्यता चाहिए और 2000 के लगभग पद आएंगे। तो साथियों ये भर्ती आ चुकी है, ग्रुप 30 में ये भर्ती है, दो हज़ार तिरसठ पद हैं। आप जाकर देख सकते हैं, छः महीने पहले इस भर्ती के बारे में आपको हमारे चैनल पर बता दिया था। इसलिए जो रेगुलर व्यूअर हैं उनको फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि अगर उन्होंने जब फायर का डिप्लोमा नहीं कर रखा था तो वो फायर का डिप्लोमा वो कर लिया होगा और अब वो लगा भी सकते हैं। एग्जाम का लेवल रहेगा दस जमा दो के साथ, फायर फाइटिंग का बेसिक ट्रेनिंग कोर्स और फायर ऑपरेटर कम ड्राइवर की इसमें दो हज़ार तिरसठ पद हैं। इसके अलावा साथियों फिटर के कुल दो सौ तिरानवे पद हैं। एग्जाम का लेवल रहेगा फिटर ट्रेड में आईटीआई डिप्लोमा। फिटर के दो पद ये साथियों, जानकारी आप अधिक नीचे देख सकते हैं। और इनकी विस्तृत जानकारी है साथियों, वो जब ऑफिशियल नोटिस जारी होगा तब और आएगी जानकारी, लेकिन अब मोटे तौर पर ये जानकारी आ चुकी है। ग्रुप बत्तीस में तीन सौ उनचालीस पद हैं। एग्जाम का लेवल रहेगा एम पी एस डब्ल्यू कोर्स होना चाहिए आपके पास, यानी कि एम पी एस डब्ल्यू की जो वैकेंसी है तीन सौ उनचालीस है। ग्रुप तैंतीस में ड्राफ्टमैन इलेक्ट्रिकल के कुल छः पद हैं। ग्रुप चौंतीस में ड्राफ्टमैन मैकेनिकल के चार पद हैं। ग्रुप पैंतीस में सब फायर अफसर के तैंतीस पद हैं। एग्जाम का लेवल होगा ग्रेजुएट जमा सब फायर अफसर कोर्स। ग्रुप छत्तीस में लेबोरेटरी टेक्नीशियन के कुल अट्ठाईस पद हैं। एग्जाम का लेवल रहेगा दस जमा दो साइंस के साथ और दो साल का D V L T laboratory technician के पद हैं साथियों। इसमें सैनिटरी इंस्पेक्टर के पचास पद हैं। एग्जाम का लेवल रहेगा दसवीं जमा सैनिटरी इंस्पेक्टर कोर्स। ग्रुप अड़तीस के चार पद हैं। एग्जाम का लेवल रहेगा welder trade and ITI diploma. Group उनचालीस के कुल चौदह पद हैं। एग्जाम का लेवल रहेगा आर्टिफिशियल ट्रेड में आईटीआई डिप्लोमा। ग्रुप चालीस में टर्नर के पाँच पद हैं। ग्रुप इकतालीस में मैसन के बीस पद हैं। ग्रुप बयालीस में उनचालीस पद हैं जिस जो प्लम्बर के हैं साथियों। इसमें आईटीआई चाहिए आपको पता है। प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी के ग्रुप तैंतालीस में है पाँच पद हैं। ग्रुप चौवालीस में डिस्पेंसर के एक सौ तैंतालीस पद हैं। ग्रुप छियालीस में दस जमा दो स्तर की कृषि संबंधित के कुल चालीस पद हैं। एग्जाम का लेवल भी साथियों प्लस टू और एग्रीकल्चर में एक साल का टर्निंग सर्टिफिकेट होना चाहिए। एग्रीकल्चर इंस्पेक्टर के उनतीस, एग्रीकल्चर सब इंस्पेक्टर के आठ पद हैं और फील्ड असिस्टेंट के तीन पद। डेंटल हाइजीनिस्ट के सैंतालीस ग्रुप में है बारह पद। अड़तालीस नंबर ग्रुप में साथियों तैंतीस पद हैं ऑप्थेल्मिक असिस्टेंट के।
ग्रुप उनचास में ऑपरेशन थिएटर असिस्टेंट के कुल इक्यासी पद हैं। ग्रुप पचास की बात करें तो साथियों अब आपका मुख्य मुद्दा शुरू हो गया है। ग्रुप पचास में जो लैब असिस्टेंट और डिप्टी रेंजर हैं, इनका जो लेवल रहेगा वो फिजिक्स एंड केमिस्ट्री के साथ हायर सेकेंडरी होनी चाहिए और डिप्टी रेंजर के आठ पद हैं, लैब असिस्टेंट के आठ और लेबोरेटरी टेक्नीशियन के चौंतीस पद हैं। ग्रुप इक्यावन में साथियों कुल छः पद हैं। एग्जाम लेवल रहेगा दसवीं और कैटरिंग का डिप्लोमा। इसके अलावा ग्रुप बावन आ गया मुख्य साथियों। ग्रुप बावन के अंदर कॉमन ग्रेजुएट लेवल का, यानी कि जिसका इंतज़ार सभी साथियों को है, बत्तीस सौ सड़सठ पद हैं। इसमें साथियों एग्जाम का लेवल हायर सेकेंडरी रहेगा, लेकिन जो ये ग्रेजुएट लेवल का एग्ज़ाम है, यानी कि ग्रेजुएट लेवल की भर्तियां हैं सारी। इसमें साथियों आपकी मुख्य पोस्ट भी हैं जिस पोस्टों का आप इंतज़ार कर रहे थे। असिस्ट ये असिस्टेंट के अठारह हैं, तो साथियों ये तो छोटे पद हैं, लेकिन मुख्य पद ये देखिए, कैनाल पटवारी के ग्यारह सौ पदों के ऊपर भर्ती होगी। कंपनी कमांडर के नौ पद हैं, डाटा एंट्री ऑपरेटर का एक है, एक्साइज इंस्पेक्टर के सात, फीचर राइटर का एक, ग्राम सचिव के आठ सौ बावन पद हैं, हिंदी ट्रांसलेटर के तीन, फूड सप्लाईज इंस्पेक्टर के छब्बीस पद हैं, इन्वेस्टिगेटर के पच्चीस, असिस्टेंट के पाँच, लेबर इंस्पेक्टर के चार, पटवारी के चार सौ तीन पद हैं। P P C A T laser printer operator का एक है, प्लाटून कमांडर के पंद्रह हैं, प्रूफ रीडर का एक है, प्रूफ रीडर इंग्लिश का एक है, यानी कि अलग अलग पद हैं साथियों। नगर पालिका सचिव के चौदह पद हैं, नगर परिषद सचिव के आठ पद हैं, सामाजिक शिक्षा एवं पंचायत ऑफिसर के नौ पद हैं, सोशल वर्कर के तैंतीस पद हैं, स्टोर कीपर के बीस और सब डिविजनल क्लर्क के अड़तालीस पद हैं, सुपरवाइज़र हॉस्पिटलिटी के पाँच पद हैं, सुपरवाइज़र फीमेल के ग्रेजुएट के दो सौ सोलह पद हैं, टैक्सेशन इंस्पेक्टर के सौ पद हैं, तहसील वेलफेयर अफसर के तेईस पद हैं, टूरिस्ट अफसर का एक पद है साथियों। इनमें प्रेफरेंस पर आई जाएगी साथियों आपको। अपर डिविजनल क्लर्क के एक सौ नौ पद हैं, जेलदार के इकतालीस पद हैं, एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट के दो और गोदाम कीपर के सत्रह। अब बात करते हैं साथियों कॉमन हायर सेकेंडरी यानी कि प्लस टू लेवल के तैंतीस सौ सत्रह पद हैं। एग्जाम का लेवल भी हायर सेकेंडरी रहेगा। इसमें मुख्य रूप से भर्ती है साथियों क्लर्क के पदों पर, सत्ताईस सौ सत्तर पद हैं क्लर्क के।
इसके बाद जो काउंटर क्लर्क के अट्ठाईस पद हैं, फॉरेस्टर के पैंसठ, स्टोर क्लर्क के छः, सब इंस्पेक्टर जनरल के चार सौ तैंतीस पद है साथियों। जो ये भर्ती शायद दसवीं पास रखी गई थी सब इंस्पेक्टर की। तबला प्लेयर के दो, टाइपिस्ट हिंदी के दो, लाइब्रेरी अटेंडेंट के तीन और ग्रुप चौवन के अंदर पुलिस वाली भर्ती है साथियों, जिसमें छः हज़ार पद हैं। ये भी मुख्य डिपेंड करेगी ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेटों को दूसरे एग्जाम में बुलाने के लिए। इसमें साथियों प्लस टू लेवल रहेगा, पाँच हज़ार मेल सिपाही और एक हज़ार फीमेल सिपाही के पद हैं। तो साथियों हम उम्मीद करते हैं कि आपको सभी ग्रुप्स के बारे में पता लग गया होगा कि आपकी भर्ती है वो कौन से ग्रुप में है। अगर इन ग्रुप की डिटेल अभी आपके कुछ नहीं समझ में आया तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसके अलावा इनका साथियों सेपरेट वीडियो अगर बनाने की आवश्यकता है तो आप बता सकते हैं, सेपरेट वीडियो भी बना दिया जाएगा कि सर हमारे ग्रुप की डिटेल हमें चाहिए, ये पोस्ट है और ये ग्रुप का नाम है। आप देख सकते हैं। ऐसे ही और भर्तियों की अपडेट भी साथियों आगे बताई जाएगी और इन भर्तियों से रिलेटेड क्या क्या डाउट है वो भी आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अपना महत्वपूर्ण समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।